स्मॉल कैप कैटेगरी के जो फंड होते हैं वो हमें लॉन्ग टर्म में बहुत ही शानदार रिटर्न देते हैं। उसमें भी अगर जो इंडेक्स कैटेगरी का फंड होता है उसमें हमें बहुत ही कम एक्सपेंस रेशियो देखने को मिलता है और ये हमेशा इंडेक्स को फॉलो करते हैं। एच डी एफ सी फंड अपना एक इंडेक्स कैटेगरी का फंड लॉन्च करने वाला है। इस फंड की मैं पूरी डिटेल में बात करने वाला हूँ। अगर आपको इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है तो पिन कमेंट के अंदर मैंने लिंक दे दिया है, वहाँ से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। HDFC Mutual Fund जो अपना फंड लॉन्च करने जा रहा है वो है HDFC Nifty Smallcap 250 Index Fund. ये एक इंडेक्स कैटेगरी का फंड रहने वाला है। इस फंड का एनएफओ सिक्स अप्रैल को ओपन हो चुका है और एटीन्थ अप्रैल को क्लोज हो जाएगा। इस फंड के अंदर मेनली स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। अगर कोई भी इंडेक्स फंड रहता है उसके अंदर एक्सपेंस रेशियो हमें बहुत ही कम देखने को मिलता है, जिसके कारण हमें लॉन्ग टर्म में इसमें फ़ायदा देखने को मिलता है। जो इंडेक्स फंड होते हैं वो ऑलरेडी डाइवर्सिफाइड होते हैं, इसमें हमें किसी भी तरीके का डाइवर्सिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं रहने वाली है। इस फंड के अंदर मेनली 250 स्टॉक्स रहने वाले हैं और किसी भी तरीके का कैपिंग नहीं रहने वाला है। पोर्टफोलियो का रिव्यू यहाँ पर सेमी एनुअली मार्च और जून के अंदर किया जाएगा। इस फंड के अंदर टॉप 10 स्टॉक्स कौन से कौन से रहने वाले हैं और उनका वेटेड एवरेज कितना रहने वाला है वो भी आप यहाँ पर अपने स्क्रीन के अंदर देख सकते हैं। इसके अंदर जो सबसे पहला स्टॉक है वो है KPIT टेक्नोलॉजीज, जिसका वेटेज रहने वाला है 1.59%। दूसरा स्टॉक है कार्बोरेंडम यूनिवर्सल, जिसका वेटेज रहने वाला है 1.30, Apollo Tyres 1.27%, Redington 1.22%, IDFC Limited 1.21%, Elgi Equipments 1.21%, City Union Bank 1.19%, PVR Limited 1.1%, RBL Bank 1.11% और रेडिको खैतान, जिसका वेटेज यहाँ पर रहने वाला है 1.10%। ये जो सारे स्टॉक्स है वो कौन से सेक्टर से बिलोंग करते हैं वो भी आप यहाँ पर अपने स्क्रीन में देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा वेटेज यहाँ पर सबसे ज़्यादा वेटेज फाइनेंशियल सर्विसेज का रहने वाला है, जो कि है 19.1%। दूसरा सबसे ज़्यादा वेटेज यहाँ पर रहने वाला है वो है कैपिटल गुड्स, जिसका वेटेज रहने वाला है 14.3। और इस फंड के अंदर कौन से कौन से सेक्टर से बिलोंग करते हैं स्टॉक्स वो भी आप यहाँ पर अपने स्क्रीन के अंदर देख सकते हैं और इनका वेटेज रिस्पेक्टिवली कितना रहने वाला है वो भी आप यहाँ पर अपने स्क्रीन में देख सकते हैं। अगर हम रिटर्न्स की बात करें तो इस इंडेक्स ने एक साल के अंदर 1.4% का रिटर्न दिया है, तीन साल के अंदर 23.9% का रिटर्न दिया है, पाँच साल के अंदर 6.7% का रिटर्न दिया है, दस साल के अंदर 15.7% का रिटर्न दिया है, पंद्रह साल के अंदर 8.9% का रिटर्न दिया है। और ये फंड जब से लॉन्च हुआ है तब से इसने 12.5% का रिटर्न दिया है, जो कि बहुत ही शानदार है। इन्वेस्टमेंट के तौर पर अगर हम बात करें तो अगर आपने एक लाख रुपए फर्स्ट अगस्त 2006 को डाला होता तो आज उसका वैल्यू होता 7.1 लाख रुपीस।
इस इंडेक्स का वैल्यूएशन क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। इस इंडेक्स का पीई रेशियो बैठ रहा है 17.77, प्राइस टू बुक रेशियो बैठ रहा है यहाँ पर 2.87, डिविडेंड यील्ड ये इंडेक्स देता है 1.32% का और रिटर्न ऑन इक्विटी है 14.3%। HDFC NIFTY Smallcap 250 Index Fund ये NFO लॉन्च हो जाएगा सिक्स अप्रैल को और क्लोज हो जाएगा एटीन अप्रैल को। इस फंड का बेंचमार्क रहने वाला है निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स और इस फंड का एग्जिट लोड नील रहेगा। मतलब आप अपने पैसों को कभी भी रिडीम करते हो तो आपको किसी भी तरीके का एग्जिट लोड पे करने की जरूरत नहीं रहेगी। इस फंड का NAV 10 रहेगा और एक्सपेंस रेशियो जब ये फंड लॉन्च हो जाएगा वैसे ही आपको पता चल जाएगा। ये एक ओपन एंडेड कैटेगरी का फंड रहने वाला है, मतलब आप इस फंड के अंदर कभी भी अपने पैसों को इन्वेस्ट कर सकते हो और कभी भी अपने पैसों को रिडीम कर सकते हो। ये रेगुलर और डायरेक्ट दोनों ही मोड में अवेलेबल रहेगा। इसमें ग्रोथ और डिविडेंड दोनों ही ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। अगर आपको अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है तो आप S I P, lump sum, H W P या स्ट्रिप चारों में से किसी भी मोड में अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो लमसम मोड में मात्र हंड्रेड रुपीज़ से आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हो, या फिर अगर आपको अपनी एस I P start करनी है तो मात्र हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ से आप अपनी एस I P start कर सकते हो। अगर आपको अपने पोर्टफोलियो को फ्री में रिव्यू करवाना है या फिर और भी कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट करना है तो नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हो। या फिर अगर आपको Mutual fund के अलावा और भी कोई अलग-अलग ऑप्शंस के अंदर चेकआउट करना है, जैसे कि insurance, FD, pre IPO, PMS और डिबेंचर्स जैसे अलग-अलग ऑप्शंस को भी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब मेरा क्या मानना है इस फंड के बारे में वो मैं आपको बताता हूँ। ये एक इंडेक्स कैटेगरी का फंड होने के कारण इसके अंदर एक्सपेंस रेशियो बहुत ही कम रहने वाला है। ये मेनली अपने रिस्पेक्टिव इंडेक्स को फॉलो करेगा। अगर आपने ऑलरेडी कहीं पर भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो इस फंड में इन्वेस्टमेंट करके आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर पाओगे। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो ये फंड आपके लिए सूटेबल रहेगा, लेकिन अगर आपको शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो बेशक ये फंड आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको किसी भी तरीके का इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग क्वेश्चन है तो आप हमें Telegram, Twitter और Instagram पर फॉलो करके अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं। मैंने अपना नंबर भी दिया गया है, मैंने अपना नंबर भी दिया है, आप वहां पर हमें कभी भी कॉल कर सकते हैं। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.